Hey guys, welcome to my channel Trickinfo. मेरा नाम है राहुल, स्वागत है आपका आज की इस न्यू वीडियो में। अगर आपके पास भी पुराना Driving Licence है, जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख रहे हैं, तो इसमें जो Driving Licence Number है वो काफ़ी पुराना हो चुका है, जो आजकल नहीं चलता। ट्रैफिक वगैरह में तो चल जाता है, आप driving कर रहे हैं तब चल जाएगा, लेकिन अगर आपको कोई Driving Licence से रिलेटेड कोई काम करवाना है, या फिर आजकल चल रहा है स्मार्ट कार्ड, जो कि Driving Licence का जो स्मार्ट कार्ड होता है वो चल रहा है, अगर आपको वो बनवाना है तो आपको उसके लिए नए Driving Licence Number की ज़रूरत पड़ेगी। ठीक है, तो जो हमारे पास पुराना Driving Licence है उस पर वो नंबर नहीं होता है। वैसे तो वो जनरेट हो चुका होता है, लेकिन आपको पता नहीं होता। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि आप अपने पुराने Driving Licence Number से अपना नया Driving Licence Number kaise pata kar सकते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं।
सबसे पहले आप लोगों को परिवहन सेवा की जो ऑफिशियल वेबसाइट है इस पर आना है, ठीक है ना। और इस पर आने के लिए आपको जो लिंक है इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, Direct Link होगा, आप उस पर क्लिक करेंगे, डायरेक्ट आप इसी पेज पर आ जाएंगे। इस पेज पर आने के बाद आपके सामने इस तरह का ये शो करेगा, नो योर डीएल स्टेटस। यहाँ पे आपको Driving Licence Number डालना है, ठीक है। आपको पुराने वाला Driving Licence आपके पास होगा, मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरीके का होता है, ठीक है। तो इस तरीके का आपका Driving Licence Number होता है। अब इसको कन्वर्ट कैसे करना है मैं आपको ये भी समझा देता हूँ। और इसके बाद आपको डेट ऑफ बर्थ डालनी है, ठीक है, जो आपकी डेट ऑफ बर्थ है आपको यहाँ पे वही डालनी है। इसके बाद नीचे एंटर वेरिफिकेशन कोड, आई जो कैप्चा दे रखा है वाई के ए सिक्स एच, आपको बिल्कुल सेम टू सेम यही यहाँ पे फिल करना है, ठीक है। ये सारे डिटेल फिल करने से पहले आपको एक चीज़ समझा देता हूँ। नीचे, नीचे देखिए नोट आ रहा है, नोट लिखा हुआ। तो इसमें ये जो आपका पुराना Driving Licence Number होता था वो दस नंबर का होता था, ठीक है ना। उसमें सारे के सारे न्यूमेरिक होते थे, अल्फ़ाबेट वगैरह नहीं होते थे। लेकिन अब जो हमारा Driving Licence Number है वो थोड़ा चेंज हो गया है, मैं आपको समझा देता हूँ। इन्होंने एक एग्जाम्पल भी दे रखा है, जैसे आप लोग देख रहे हैं, मैं सर्कल बना देता हूँ, एस एस डबल आर और वाई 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 और फिर सात बार एन है। इसका मैं मतलब समझा देता हूँ। इसका मतलब है एस एस का मतलब है स्टेट। मान लीजिए आप उत्तर प्रदेश से हैं तो आपको यहाँ पे U.P लिखना है, ठीक है। इसके बाद आर आर यानी कि आर टी ओ, जो आपका आर टी ओ का नंबर होता है। जैसे मैं Meerut रहता हूँ तो मेरा U.P पंद्रह है, तो एस एस मतलब U.P, आर आर मतलब पंद्रह, ठीक है ना। तो U.P पंद्रह और बीच में ये हाइफन है, ये सिंबल है एक, हाइफन बोलते हैं इसको। आप ये यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं और नहीं भी कर सकते, अगर आपको नहीं करना तो आप स्पेस भी दे सकते हैं, ठीक है। S S R R Y clear हो गया। इसके बाद है वाई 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 वाई, ये क्या होगा, जो आपका जो Driving Licence होता है उसमें जो ईयर होता है यानी कि डेट ऑफ इशू, ठीक है ना। इसमें डेट और मंथ तो आपको नहीं डालना, जो ईयर होता है वो यहाँ पे डलेगा। जैसे मान लीजिए आपने दो हज़ार ग्यारह या दो हज़ार बारह में डाला था, इशू करा था अपना, तो उसमें Driving Licence में वो लिखा होता है डेट ऑफ इशू, तो वहाँ पे आप ईयर वहाँ से उठा लेंगे, यानी कि वाई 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 में आपको ईयर लिखना है, डेट ऑफ इशू का जो ईयर होता है। इसके बाद वहाँ पे one five one double zero या one three one triple zero या फिर one nine one double zero करके आपको होता है, जैसे मैं आपको स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ। इसके बाद लास्ट में पाँच डिजिट और होते हैं, ठीक है ना। तो पांच डिजिट तो आपके सभी के वहाँ पे लिखे होते हैं पुराने Driving Licence Number पर, लेकिन जो वाई वाई और पांच डिजिट के नंबर में बीच में होता है उसमें हमें क्या लिखना है, वहाँ पे हमें डबल जीरो लिखना है, यानी कि हमें सेवन डिजिट कंप्लीट करनी होती है। तो फाइव डिजिट तो हमारी पहले से ही होती है, हमें उससे पहले दो डिजिट और लगानी होती है। इस तरीके से हमारा जो नया Driving Licence Number जनरेट करने का जो तरीका है यहाँ से कंप्लीट हो जाएगा। मैं आपको डाल के दिखा देता हूँ।
तो मैंने यहाँ पे अपना driving Licence Number फिल कर लिया उसी के हिसाब से, ठीक है ना। तो U P और 15 जो मैंने खुद ही बताया आपको ऐसे करना है। इसके बाद 2010, ठीक है, U P 15 2010, इसके बाद डबल जीरो लगाया मैंने यहाँ पे, क्योंकि डबल जीरो यहाँ पे लगाना ही है आपको। लास्ट में 5 डिजिट जो मेरे Driving Licence में लिख रही थी मैंने वो यहाँ पे लिख दी, यानी कि वो 5 डिजिट तो मेन है, बाकी तो आपको खुद ही बनानी है। U P 15, आप जिस स्टेट में रहते हैं आप वहाँ का आरटीओ नंबर और स्टेट एसएस कोड लगा सकते हैं। तो मैंने U P 15 2010 डबल जीरो फिर वो नंबर, फिर इसके बाद मेरे को अपनी डेट ऑफ बर्थ डालनी है और मैंने कैप्चा यहाँ पे फिल कर दिया, ठीक है। इसके बाद आपको चेक स्टेटस पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपकी जो Driving Licence की जो डिटेल होगी नीचे की तरफ आ जाएगी। आप देख सकते हैं detail of driving licence UP पंद्रह two zero one zero double zero और मेरा नंबर। करंट स्टेटस एक्टिव है, होल्डर नेम, ये मैं आपको पूरा ओपन करके दिखा देता हूँ एक बार। तो देखिए यहाँ पे होल्डर नेम सेकंड नंबर पे आएगा, यानी कि जिस नाम से Driving Licence है वो नाम यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा। और इसके बाद देखिए old slash new D L number, तो ये आपका न्यू dl no हो गया, U P पंद्रह स्लैश दो हज़ार दस स्लैश, फिर जो लास्ट के जो 5 नंबर थे वो यहाँ पे आपके आ जाएंगे, ठीक है ना। तो ये आपका न्यू dl no हो गया। इसी dl no से अब आप अपना नया अप्लाई कर सकते हैं और आपको कोई भी डीएल से रिलेटेड कोई काम करवाना हो तो इसी Driving Licence से आप करवाएंगे, ठीक है ना। इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं इशू डेट भी आ रही है यहाँ पे, और आरटीओ Meerut भी लिखा हुआ आ गया, आपका भी लिखा हुआ आ जाएगा। नॉन ट्रांसपोर्ट, इसमें जैसे वैलिडिटी लिखी है 2010 से लेकर 2030 तक है। और सबसे नीचे इन्होंने क्लास ऑफ व्हीकल, मतलब सारी डिटेल आपकी यहाँ पे शो कर देंगी। यहाँ पे कंफर्म हो जाएगा ये आप ही का Driving Licence है, आपको किसी और का। तो दोस्तों इसी तरीके से आप अपने पुराने Driving Licence Number को अपने नए Driving Licence Number में कन्वर्ट कर सकते हैं। बहुत ही आसान तरीका था, स्टेप बाय स्टेप मैंने आपको बता दिया। आई होप सो आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अगर कोई और क्वायरी हो, आपको कुछ और पूछना हो, एप्लीकेशन नंबर वगैरह पूछना हो तो आप मुझसे COMMENT बॉक्स में पूछ सकते हैं। वैसे तो मैं एक और वीडियो बनाने वाला हूँ कि आपको एप्लीकेशन नंबर कैसे पता करना है अपने Driving Licence से, ठीक है ना। नेक्स्ट मेरी वीडियो यही होगी। तो guys thanks for watching this video and subscribe this channel.